नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। shikshakbharti की तैयारी करने वाले सभी बच्चों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, बहुत बड़ी सूचना। खुशखबरी हम इस परिप्रेक्ष्य में बोल सकते हैं कि जब पिछले दो साल से हमें लगातार निराशा मिली हो, 2018-19 के बाद कोई अच्छी भर्ती ना देखने को मिली हो, उसके बाद हमारे सारे काम संपन्न होते हुए दिख रहे हो, हमें भर्ती की एक आस दिखाई दे रही हो, तो जाहिर सी बात है कि हमारे लिए इससे बड़ी खुशखबरी कुछ नहीं हो सकती है। जो आपने देखा था कि जो आपका शिक्षा, उत्तर प्रदेश का शिक्षा सेवा चयन आयोग था, उसका गठन हो गया था और उसमें अब सारे कार्य अपने लेवल पे बहुत तेजी से हो रहे हैं। इसमें सारे ही जो अध्यक्ष हैं, जो उनके नीचे के कर्मचारी हैं, सब लोग इसमें नियुक्ति की प्रक्रिया पे बहुत तेजी से चल रहे हैं और आने वाले आगामी कुछ भी, कुछ ही महीने में आपको वैकेंसीज भी देखने को मिल सकती है, जिसके संबंध में इन्होंने अभी 13 दिसंबर यानी कि कल रात में, बहुत लेट भी नहीं, ये कल रात में 13 दिसंबर 2023 आप देख सकते हो उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा, उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा ये जारी की गई गाइडलाइन है और उसमें ये 13 दिसंबर 2023 का है। ये एक अधिसूचना इन्होंने जारी किया है, पूरा 75 पेज का पीडीएफ इन्होंने दिया है और 75 पेज में पूरा हिंदी इंग्लिश दोनों करके दी। क्या लिखे हैं उसके बारे में आपको बता दूं, आप प्राप्त कर सकते हो इसमें ओरिजिनलिटी चेक करने के लिए आप इसका जैसे वाटरमार्क और इस आर्टिकल को देखोगे आपको पता चल जाएगा क्या ओरिजिनलिटी है, क्या इसमें झूठ है। हालांकि इन्होंने कई सारे अध्याय में इस गाइडलाइन को, इस नियमावली को बांटा है। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग नियमावली 2023। कोई भी भर्ती जब स्टार्ट होने वाली होती है तो सबसे पहले उसकी नियमावली बनती है, गाइडलाइन बनती है और उसके आधार पर सारी प्रक्रियाएं होती है। इस गाइडलाइन में इन्होंने सबसे पहले अध्याय में संक्षिप्त नाम और प्रारंभ में बताया है कि उनकी परिभाषाएं क्या है, कि किसे अधिनियम कहा जाएगा, किसे समिति कहा जाएगा, किसे परीक्षा कहा जाएगा, किसे साक्षात्कार कहा जाएगा, सचिव क्या होंगे, ज्येष्ठतम सदस्य क्या होंगे, मौलिक नियुक्ति क्या होगी, ये सब फलाना ढिमकाना आपकी बहुत काम की चीज नहीं है। ये इन्होंने परिभाषा किया और अध्याय दो में चयन मानदंड एवं प्रक्रिया बताया है। लेकिन इसमें जो चयन मानदंड और प्रक्रिया है वो आयोग के गठन और आयोग के कर्मचारी वर्ग का है अध्याय दो में, कि किस प्रकार से मुख्य सचिव, किस प्रकार से अपर मुख्य सचिव, उसके पास से कर्मचारी कैसे, उसमें जो परीक्षा नियंत्रक होंगे वो सारे इनमें से कैसे सेलेक्ट किए जाएंगे। इसका मतलब ये होता है कि अभी ये सेलेक्ट नहीं किए गए हैं, इन्हें सेलेक्ट किया जाना है and it will take fifteen to twenty days या हो सकता है महीना भर लग जाए। तो आप अपनी तैयारी इस हिसाब से स्टार्ट कर दो कि आने वाले तीन या चार महीने में आपको सारी वैकेंसीज देखने को मिलेंगी, जिसमें एक टीजीटी पीजीटी की जो वैकेंसी आई थी उसकी परीक्षा रुकी हुई थी, वो सबसे पहले होने वाला है। और supertet की एक बहुत बड़ी वैकेंसी आपके सामने इंतजार कर रही है, क्योंकि लगातार पांच वर्षों में जो इनके पद अधियाचित आए हैं, जो रिक्त पद हैं सारे, वो एक साथ आपको बड़ी वैकेंसी देखने को मिल सकती है। और हो सकता है कि लोकसभा चुनाव के प्रेशर में कहीं ना कहीं इसका काम थोड़ा सा तेज करे। तो बहती गंगा में हाथ धुल लेना चाहिए जब भी ऐसा कोई आता है, वर्ष चुनावी वर्ष आता है। और ये मान के चलो नहीं लोकसभा तो जो राज्यसभा यहाँ पे चुनाव होगा, विधानसभा चुनाव, उसमें आपका अवश्य कहीं ना कहीं ये वैकेंसीज देखने को, बड़ी वैकेंसी देखने को मिल सकती है उसके प्रारंभ में एक साल पहले, मतलब कि 2024 आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट वर्ष है, शुरुआत से लेकर अंत तक इस वैकेंसी को आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। इसमें ये सारी ही चीजें बाकी ये दिया हुआ है कि किस प्रकार से इसमें पेपर कैसे बनेंगे, कैसे जो सेलेक्ट किए जाएंगे, उनके लिए ELIGIBILITY क्या होना चाहिए, भारत का नागरिक ना हो या उसने स्वेच्छा मतलब कौन कौन बाहर हो, हो सकता है, अगर किसी के ऊपर केस चल रहा है तो वो सेलेक्ट नहीं किया जाएगा। कदाचार और अन्वेषण के बारे में इन्होंने बताया है और ये सारी जानकारी उनके लिए अधिकारी एवं कर्मचारी वर्ग के लिए है कि आईएएस पीसीएस रैंक का अधिकारी यहाँ पे होना चाहिए। अवकाश, उनके अवकाश के बारे में बताया, उनके बैठकी के बारे में guideline में बताया गया है। आपके मतलब की चीजें अगर आपसे स्टार्ट होती है तो आपका कार्य आवंटन की प्रक्रिया यहां से भी नहीं, अध्याय तीन या चार से, परीक्षा समिति की शक्तियां एवं कर्तव्य, ये थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट, बट ये कैसे, कौन सा आयोग परीक्षा जो नियंत्रक होंगे कैसे होंगे, पेपर ऑनलाइन होगा ऑफलाइन होगा, अगर ऑफलाइन होगा तो ओएमआर कहां पे प्रिंट होगा, दूसरे राज्य में होगा, एक ऑथेंटिक होगा, ये सारी बातें जानकारी में दी गई हैं। इसके बाद की जो आ, बोल सकते हो कि कर्मचारी हैं या जो सचिव हैं या बाकी लोग हैं वो क्या रिटर्न बेस पे सेलेक्ट होंगे, या जो पेपर पे बच्चे बच्चों के लिए एग्जाम होगा वो पेन पेपर बेस्ड होगा, उसमें कितना वेटेज आपको लिया जाएगा। जैसे दो चरण में इन्होंने बात किया है, एक लिखित परीक्षा और एक साक्षात्कार का। ऐसे पद जहां पे साक्षात्कार है वहां पे साक्षात्कार के 10% लिए जाएंगे और 90% रिटर्न का लिया जाएगा। जहां पे साक्षात्कार नहीं है वहां पे केवल क्या लिया जाएगा, वहां पे केवल रिटर्न का मार्क्स लिया जाएगा। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि पहले नियमावली में इन्होंने क्या किया था कि अब यूपीटेट का और ctet के भी मार्क्स supertet वाले एग्जाम में जुड़ेंगे, तो एकेडमिक वाला प्रोसीजर खत्म हो रहा है। हालांकि उसका जिक्र इस नियमावली में नहीं है, बट हो सकता है कि जब आपकी वैकेंसीज आए तो उसमें वो जिक्र दोबारा से आपको देखने पड़े। तो साक्षात्कार बोर्ड का गठन कैसे, जो साक्षात्कार लेंगे उनके बोर्ड का गठन कैसे होगा, किस प्रकार से उसमें लोग होंगे, क्या उनके अनुभव होने चाहिए। उसके बाद विशेषज्ञों का जो पैनल होगा वो किस प्रकार से होगा, फिर जो परीक्षा में पेपर सेट करने वाले होंगे उनका पैनल कैसे होगा, अध्यक्ष की शक्ति और कर्तव्य क्या होगा, सदस्यों की शक्ति और कर्तव्य क्या होगा, सचिव की शक्तियां और कर्तव्य क्या होगा, ये सारी जानकारी इसमें दिया गया हुआ है। अब परीक्षा नियंत्रक की शक्तियां एवं कर्तव्य क्या है कि वो तमाम प्रश्न पत्र कैसे बनाएगा, उसे कैसे प्रिंट करवाएगा। वित्त नियंत्रक की शक्तियां एवं कर्तव्य यहाँ पे बताया गया है। ये सब आपके लिए उतना जरूरी नहीं है, उन्हीं सभी के लिए आयु के बारे में बताया गया है और ये उनके चरित्र के बारे में बताया गया है। तो अल्टीमेटली ये पूरा वैवाहिक परिस्थिति है, ये सारी चीजें बताया गया है। भर्ती का स्रोत, यहाँ पे भर्ती की प्रक्रिया आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, तो भर्ती का स्रोत और भर्ती के स्रोत इन्होंने विश्वविद्यालय परिणामावली में जो वर्णित है उसके आधार पर किया है और ये उनकी जो धाराएं हैं उसके बारे में बताया गया है। अब इसमें अब किस प्रकार के अभ्यर्थी, ये सचिव और कर्मचारी उनकी भी बात कर रहा है, और जो अभ्यर्थी मतलब कि आपके अध्यापक और बोल सकते हो अनुदेशक, उनकी भी यहाँ पे बात दोनों बराबर में इस नियमावली में दोनों का ही जिक्र किया गया है। तो इससे आप मोटा मोटा इतना निकाल सकते हो कि अभी ये सारी चीजें इस बात की तरफ इशारा करती हैं कि सब कुछ आपका एकदम टाइम पे अब चल रहा है और कहीं ना कहीं जो एक इलेक्शन का माहौल होता है उसमें भर्तियां आती हैं और उस भर्तियों में ही लोग चयनित होते हैं। तो हमें इससे मतलब नहीं है कि इलेक्शन आ रहा है कि क्या आ रहा है, हमें इससे मतलब है कि भाई हमने बहुत वेट कर लिया, हमने बहुत टाइम बर्बाद कर लिया, इधर उधर भटक लिए, बहुत ही ताने सुन लिए। अब सही समय है कि तीन चार महीना पांच महीना सही से आप बैठ जाओ और अच्छे से पढ़ाई कर लो, सिलेक्शन कंफर्म हो जाएगा, क्योंकि बड़ी भर्तियां आ रही हैं। मैं आपको बताऊं कि इन्होंने लिखित परीक्षा में कहीं ना कहीं सामान्य ज्ञान की चर्चा की है कि अब सामान्य ज्ञान और जो इनके विषय से संबंधित होंगे उससे प्रश्न पत्र बनेगा। तो सामान्य ज्ञान आप अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दो, जैसे बेसिक हिस्ट्री हो गया, इंडियन ज्योग्राफी हो गया, यूपी की थोड़ी सी बातें हो गई, करंट अफेयर्स तो मान लो जब पेपर आएगा तभी पढ़ना, अभी मत पढ़िए। तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और आप ये तीन चीज, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और थोड़ा सा साइंस, ये पढ़ना स्टार्ट कर दो तो ये कॉमन जीएस होती है, क्योंकि यहां से प्रश्न पत्र आपके बनेंगे और Pariksha Plus बहुत जल्द इसके लिए आपकी क्लासेस भी लेके आ रही हैं। इस सेशन में बस इतना ही। अगर आप UP TET, super TET, TGT, PGT किसी की भी तैयारी कर रहे हो shikshakbharti की, तो आप Pariksha Plus चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपकी कोई भी प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।